नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ रोहित पुनेठा और India News के डिजिटल चैनल इन खबर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 1964 में एक फिल्म आई थी, कश्मीर की कली। शम्मी कपूर और शर्मिला टैगोर इस फिल्म में लीड एक्टर एक्ट्रेसेस थे और क्या शानदार फिल्म थी और क्या शानदार लोकेशंस थी, क्योंकि कश्मीर की लोकेशंस पर ये पूरी फिल्म शूट की गई थी। बेहद खूबसूरती से इस फिल्म में कश्मीर को फिल्माया गया था, बेहद शानदार पटकथा लिखी गई थी। लेकिन अब जो कश्मीर में पटकथा चल रही है, सियासी पटकथा तो चल रही है, वो कांग्रेस के लिए बिल्कुल भी कम से कम अच्छा संकेत नहीं दे रही है। अब ये तो आप सब अच्छे से जानते हैं कि कश्मीर से 370 को हटा लिया गया है, मोदी सरकार ने इसको कॉल ऑफ कर लिया है, हटा दिया है और कश्मीर, जम्मू कश्मीर को एक अलग पार्ट बना दिया है केंद्र शासित राज्य, और लद्दाख को एक अलग। अब इसी को लेकर कांग्रेस के अंदर कलह चल रही है और यही जो कलह है वो कांग्रेस के लिए अब बड़ा सिर का दर्द बनती हुई जा रही है। तो एक तो कश्मीर की कली थी तो सुपर हिट रही थी, फिलहाल तो जो अभी कश्मीर में कलह चल रही है वो कांग्रेस के लिए बड़ा सिरदर्द बनती जा रही है। इसके पीछे वजह एक बहुत बड़ी ये है कि कांग्रेस इस कश्मीर इशू को लेकर एकजुट होती हुई नहीं दिख रही है। कांग्रेस के अंदर से ही इसमें आवाज़ें उठ रही हैं। जब इस बिल को पेश किया गया लोकसभा में, लोकसभा से पारित भी हो गया, उसके बाद से हम लगातार देख रहे हैं कि कांग्रेस के नेताओं के स्टेटमेंट्स निकलकर सामने आ रहे हैं और यही जो कांग्रेस के नेताओं के स्टेटमेंट हैं जो कि कहीं ना कहीं मोदी सरकार के इस कदम के फेवर में हैं, ये कांग्रेस के लिए और कांग्रेस का जो थिंक टैंक है उसके लिए मुसीबत खड़ी करते हुए दिख रहे हैं। लेटेस्ट डेवलपमेंट इसमें क्या हुआ वो मैं आपको बताता हूं। कांग्रेस वर्किंग कमेटी है, आ, इसकी बैठक हुई 6 अगस्त को और वर्किंग कमेटी की इस बैठक में यही इशू छाया रहा कि भाई जो इतनी बयानबाजियां हो रही हैं, पार्टी लाइन से अलग हटकर जो बातें हो रही हैं, इनको कैसे एक लाइन पर किया जाए, कैसे पब्लिक के बीच मैसेज दिया जाए कि भाई कश्मीर पर जो हमारा स्टैंड है कम से कम वो एक तो रहे। लेकिन आप समझिए कि एक तरीके से इसी कांग्रेस वर्किंग की कमेटी की बैठक में ही अलग अलग राय फिर से निकलकर सामने आ गई। सबसे पहले तो गुलाम नबी आज़ाद ने अपनी बात रखी, जो कि जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और कई बार इस इस रिजोल्यूशन के पास होने के बाद वो कई बार अपनी बात भी सामने रख चुके हैं, जिसमें वो बहुत क्लियरली कहते हैं कि मोदी सरकार का जो कदम है, ये स्टैंड है, बिल्कुल गलत है। ये अपनी बात रखी गुलाम नबी आज़ाद ने। इसके बाद नंबर आया जितिन प्रसाद का, जो कि उत्तर प्रदेश से आते हैं और केंद्र सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। जितिन प्रसाद ने आया कि भाई हमको पब्लिक सेंटिमेंट समझने की जरूरत है और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि भाई ये पब्लिक सेंटिमेंट्स इस वक्त मोदी सरकार का जो डिसीजन है, कश्मीर पर जो फैसला है, वो पूरी तरह से इसके फेवर में है। लेकिन उसको बीच में ही काट दिया पी चिदम्बरम ने। उन्होंने कहा कि साउथ में कम से कम ऐसा नहीं है और ये अलग अलग रीजन की बात हो सकती है, जिस पर उनको जितिन प्रसाद ने काटा कि भाई मैं उत्तर प्रदेश से आता हूं, मैं उत्तर प्रदेश के लोगों के सेंटिमेंट्स को बहुत अच्छे से समझता हूं और मैं वहीं की बात करूंगा जहां के सेंटिमेंट्स को मैंने समझा है, जहां के सेंटिमेंट्स को मैंने रीड किया है और इसीलिए मैं बात रख रहा हूं कि फिलहाल जो पब्लिक है वो इसके समर्थन में है। इसके बाद एक और समर्थन में आ गए ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो कि पहले भी इसके समर्थन में थे। बाकायदा ट्वीट करके ज्योतिरादित्य सिंधिया ने, सिंधिया ने समर्थन किया था। उन्होंने ट्वीट भी किया था और साफ तौर पर लिखा था कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख का जो एकाकीकरण का फैसला मोदी सरकार ने लिया है, ये इसका मैं समर्थन करता हूं। हालांकि उन्होंने ये ज़रूर कहा था कि संवैधानिक रूप से अगर इसको किया जाता तो इसमें ज़्यादा हमको खुशी होती, लेकिन फिर भी चूंकि पब्लिक सेंटिमेंट्स के फेवर में है तो इसलिए हमको इसको मानना ही होगा। ये बात जब ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक में कही तो इसके समर्थन में कांग्रेस के दो और युवा नेता आ गए, कुलदीप बिश्नोई भी इसके समर्थन में आ गए और दीपेंद्र हुड्डा जो कि पहले भी इसका समर्थन कर चुके हैं वो भी वर्किंग कमेटी की बैठक में समर्थन में आ गए। कांग्रेस की मुश्किलें लगातार इस वर्किंग कमेटी की बैठक के दौरान बढ़ती जा रही थी, क्योंकि वर्किंग कमेटी की जब बैठक बुलाई गई थी तो उसके पीछे वजह यही थी कि कांग्रेस के जो नेता हैं वो पार्टी लाइन से अलग होकर क्यों बोल रहे हैं, कम से कम एक पार्टी लाइन पर सबको चलना चाहिए। लेकिन जिस समस्या को दूर करने के लिए वर्किंग कमेटी की बैठक बुलाई गई थी वही समस्या सबके सामने आ गई। और उस दौरान कांग्रेस के जो तीन थिंक टैंक हैं, यानी कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी, वो तीनों वहीं पर मौजूद थे, बैठे हुए थे और उन्हीं के सामने ये जो तमाम नेता हैं ये कांग्रेस का जो डिसीजन है, जो स्टैंड है कांग्रेस का, उससे अलग होकर बात कर रहे थे। और ख़ास बात यह है कि तीनों उस वक्त तक खामोश बैठे रहे। उसके बाद आरपीएन सिंह खड़े हुए। आरपीएन सिंह भी यूपी से आते हैं और जब यूपीए की सरकार रही थी तो सेंट्रल में सेंटर में वो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री भी रहे थे। उन्होंने कहा कि हम पूरी तरीके से इसके फेवर में मैं नहीं हूँ टेक्निकली, लेकिन हम इसको लोगों के बीच में कैसे रखेंगे। हमको सबसे पहले ये चीज़ समझना चाहिए कि पब्लिक सेंटिमेंट्स क्या कहते हैं। पब्लिक सेंटिमेंट्स ये कहते हैं कि हाँ भाई मोदी सरकार का डिसीजन ठीक नहीं है, लेकिन इसके लिए हमको कम से कम पब्लिक प्लेटफॉर्म पर जाना है तो हमको एक पार्टी लाइन डिसाइड करनी होगी और हर पार्टी के सदस्य को ये बात बतानी होगी कि भाई ये पार्टी लाइन है और इससे अलग हटकर कोई नहीं बोलेगा। लेकिन फिलहाल जो है पब्लिक सेंटिमेंट्स क्या हैं उसको हम पूरी तरह से नकार नहीं सकते। और इसमें एक और लेटेस्ट डेवलपमेंट आया कर्ण सिंह का। अब कर्ण सिंह कौन है? कर्ण सिंह वो शख्स हैं जो कि जम्मू कश्मीर के महाराजा हरि सिंह के बेटे हैं और उनका भी साफ तौर पर यह कहना था कि सरकार की आलोचना करना इस फैसले पर ठीक नहीं है और उन्होंने भी पब्लिक सेंटिमेंट्स की बात की। अब समझ लीजिए कि कर्ण सिंह बहुत पुराने कांग्रेसी हैं, वो मंत्री पदों पर रहे, केंद्र में मंत्री रहे, बहुत लंबे समय तक वो कांग्रेस में रहे, कई ऊंचे ऊंचे पदों पर उन्होंने काम किया। अब जब वो इस तरह की बात कहते हैं तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है उसकी अंदरूनी कलह कितनी ज़्यादा है, किस तरह से बटी हुई है कांग्रेस इस डिसीजन पर, वो निकल कर सामने आती है। एग्जैक्टली करण सिंह ने क्या कहा वो मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने कहा कि आ, सरकार की आलोचना ठीक नहीं है, निजी तौर पर मुझे लगता है कि देश इसका समर्थन कर रहा है, यानी कि मोदी सरकार ने जो ये फैसला लिया है देश इसके समर्थन में है। और इससे पहले भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो नेता हैं वो लगातार इसका समर्थन करते रहे हैं। दीपेंद्र हुड्डा पहले इसको समर्थन में आए, जनार्दन द्विवेदी जो कि बहुत सीनियर कांग्रेस लीडर हैं वो भी समर्थन में आए, अदिति सिंह जो कि कांग्रेस के विधायक हैं वो इनके समर्थन में थे, मुरली देवड़ा के बेटे मिलिंद देवड़ा वो खुद इसके समर्थन में आ गए। तो ये चीज़ें जो हैं कांग्रेस के लिए मुश्किल खड़ी करती जा रही हैं। कांग्रेस कहाँ तो चली थी कि चलिए एक राय बना लेंगे और कम से कम आ, पार्टी का क्या स्टैंड है उस पर सब लोग एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगे तो पार्टी को अपने इस डिसीजन को आगे बढ़ाने में मजबूती मिलेगी, लेकिन हो गया उल्टा ही। और कांग्रेस जो है वर्किंग कमेटी में जहां एक राय बनाने चली थी वहां पर अंतरकलह निकलकर सामने आ गए, जिसने कांग्रेस को फिलहाल कश्मीर इशू पर तो और ज्यादा मुसीबत में डाल दिया है। नमस्कार।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।